हेलो ट्रेडर्स, यहाँ पर ये वाली लाइन देखिए जो आप देख रहे हो, ये मेरी एक एंट्री की लाइन है एंड इसके ऊपर हमने लगा दिया अपना स्टॉप लॉस। हमारी जो अपनी एंट्री है डाउन साइड की जो आप लाइन देख रहे हो, इसके कलर्स चेंज कर देते हैं, स्टॉप लॉस को रेड एंड एंट्री की लाइन को ग्रीन कर देते हैं। ग्रीन वाली लाइन हमारी एंट्री की लाइन है। इस वीक मेटल सेक्टर के अंदर हमने शॉर्ट सेलिंग आइडेंटिफाई की थी कि हमें मेटल सेक्टर के मेटल सेक्टर को ही ट्रेड करेंगे एंड इसके अंदर सिर्फ हमें शॉर्ट सेलिंग करनी। ग्रीन वाली लाइन पर अपनी एंट्री है, देखते हैं एंट्री मिलती है या नहीं। एक अच्छा मूवमेंट हमें हिंडाल्को ने दिखाया था, हिंडाल्को के अंदर तो बहुत अच्छा ट्रेड हमें मिला था। अपोलो में डेली टाइम फ्रेम के कुछ देखिए यहाँ पर एंट्रीज मिली। अपोलो एपीएल अपोलो के अंदर डेली टाइम फ्रेम पर कुछ अच्छे से सिम्टम्स बने, उसको भी आगे चल कर के वीडियो में हम लोग बहुत अच्छी तरह से समझने की कोशिश करेंगे। इसमें करीब हमने 750 क्वांटिटी के साथ में एपीएल अपोलो को हम ट्रेड कर रहे हैं आज के सेशन में। जो हमने स्विंग लगाया हुआ है यहाँ पर आज के सेशन में नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। चांसेस हैं कि स्टॉप लॉसेस भी जा सकते हैं, लेकिन बहुत मुश्किल है क्योंकि जितने ऑर्डर फ्लोज हम देख रहे हैं डाउन साइड की तरफ, बहुत ज़्यादा चांसेस है कि प्राइस में अप साइड की तरफ के मूवमेंट अभी तो फ़िलहाल नहीं होने चाहिए। हाँ, जो हमारा टारगेट है, टारगेट कंप्लीट कर देने के बाद में भी चांस है कि प्राइस हमारा अप साइड की तरफ चला जाए, बट अभी एपीएल अपोलो में जो हमें पूरी तरह से दिख रहा है कि यहाँ पर तो चलिए अपनी एंट्री बन रही है जो वॉल्यूम्स के कंफर्मेशंस के अकॉर्डिंग हमने लिया था, और इसके पहले की जो आप पहले की अभी से लेकर के जो हमारी फोर्थ रेड कैंडल है बैक साइड में, जिसके बाद में दो ग्रीन कैंडल बनी है, ये जो बड़ी सी आप रेड कैंडल देख रहे हो ना, प्राइस अगर इसके नीचे गया तो इसके अंदर इतना बड़ा इतना अच्छा मूव हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि प्राइस डायरेक्ट फिर आपका नीचे जाएगा। अभी तो फिलहाल यह ऐसा ना हो कि अप साइड में जाकर के हमारे स्टॉप लॉस ही ले लें। ज़रूरी है कि यहाँ से प्राइस फिर हमारा एंट्री देने के बाद में अभी तो फिलहाल लॉस में ही है, ये लीजिए लॉस ही बढ़ रहा है अभी तो। चांसेस हैं कि प्राइस हमारा नीचे आएगा और देखते हैं। <laughs> इतना कॉन्फिडेंस भी सही नहीं होता है। आ, यहाँ से नीचे आना चाहिए इनको। अप साइड की तरफ गया ना तो फिर मे भी हो सकता है जाना तो इसको नीचे ही, लेकिन अगर हमारा स्टॉप लॉस इसने लिया तो फिर हम ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेंगे, क्योंकि अपनी जो रेगुलेशंस के अकॉर्डिंग फिर हम एक ही ट्रेड करेंगे, उसके अलावा फिर हम ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे नहीं। तो बस एक मूव हमें चाहिए कि प्राइस गलती से बस अपना ये जो स्विंग इसने लगाया ना, सबसे लेटेस्ट स्विंग लगा है, इसको बस तोड़ दे एक बार, क्योंकि एंट्री जो अपनी है ऐसे देखा जाए तो इस स्विंग के नीचे ही होनी चाहिए, बट हमने जो एंट्री आइडेंटिफाई की स्विंग के ऊपर में एंट्री आइडेंटिफाई की है। ये देखिए यहाँ पर ये कैंडल अपनी रेड कैंडल ही फॉर्म होनी चाहिए, लेवल के नीचे एक रेड कैंडल फॉर्म होनी चाहिए।
एंट्री थोड़ी सी अर्ली एंट्री है, ये हल थोड़ा सा डेंजर हमको लगता है, बट कंफर्मेशंस हैं, हम उस जगह पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। इससे क्या हुआ ना कि जो हमारा स्टॉप लॉस है ये छोटा हो जाता है, तो क्वांटिटीज़ हम इंक्रीज़ कर देते हैं। करीब साढ़े चार या पाँच सौ क्वान्टिटी आ रही थी, फिर हमने जो अपना एंट्री पॉइंट अप साइड की तरफ रिवाइज़ किया तो क्वांटिटीज़ हमारी इंक्रीज़ हो गई, तो करीब सात सौ से ज़्यादा की क्वांटिटी के साथ में ट्रेड अपना चल रहा है। अब प्राइस देखिए नीचे की तरफ आ रहा है, बस स्विंग ये नीचे की तरफ अपना चला, इसको स्विंग जाना चाहिए हमारा। चलिए अभी इसको वॉच करते हैं एंड देखते हैं थोड़ी देर में क्या होता है। अब यहाँ पर अपनी एग्जिट है। <laughs> ये, ये बहुत अच्छा मूव इसने दिखाया है डाउन साइड की तरफ। अब मे भी चांस है कि यहाँ से फिर प्राइस आपका ऊपर की तरफ निकल जाए, जाना तो नहीं चाहिए लेकिन चांस है, क्योंकि ये एक बहुत बहुत Strong Support है। और ये जो डे लो बना है, मेरी ऐसी एक्सपेक्टेशन है कि प्राइस, हम्म, अब हमने तो एग्जिट कर दी है, लेकिन हो सकता है नीचे की तरफ चला जाए। बट ये पूरा एक जो जोन बन रहा है यहाँ से लेकर के दस रुपये नीचे तक, ये पूरा जोन बन रहा है, बहुत अच्छा एक सपोर्ट जोन बन रहा है। तो मे बी चांस है कि प्राइस यहाँ पर सस्टेन हो जाए, फिर यहाँ से फिर जाए तो अप साइड की तरफ निकल जाए। फिलहाल सारी क्वांटिटीज़ हमने यहाँ पर अपनी निकाल दी हैं। बाईस हज़ार कुछ रुपये का प्रॉफिट चल रहा था, और इसके अंदर जो ओवरऑल हमने बुक किया बाईस हज़ार दो सौ पचहत्तर रुपये किया ओवरऑल प्रॉफिट आज का बुक किया है।
यहाँ पर जैसे ही प्राइस ने प्रीवियस हमारा स्विंग ब्रेक किया था, कैंडल्स एंड वॉल्यूम्स के जो कंफर्मेशंस थे उसके अकॉर्डिंग फिर हमने जस्ट इन कैंडल्स के पास अपनी एग्जिट कर ली थी। बहुत, क्योंकि जो अपने टारगेट्स थे वो करीब यहाँ पर थे, इस जगह पर इतना बड़ा टारगेट एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि मार्केट में इतना बड़ा टारगेट दे देगी, बट जिस स्पीड से प्राइस हमारा नीचे की तरफ आया, पहला तो 915 का लो ही था कि 915 का लो, बाद में जब मूवमेंट यहाँ पर आकर के प्राइस जिस तरह से जितनी बड़ी बड़ी कैंडल ये फॉर्म कर रहा था, थोड़ा सा स्ट्रेच कर दिया टारगेट की यहाँ पर आ जाएगा, लेकिन उस लेवल को तो इसने एक झटके में ब्रेक किया, एक बड़ी सी ग्रीन कैंडल बन गई पिन बार, और जैसे ही इस पिन बार के नीचे मार्केट गई तो और बड़ा मूव आ गया। कह सकते हैं कि अभी हमने जैसा बताया कि इतने बड़े टारगेट के लिए ट्रेड हमने एग्जीक्यूट नहीं किया था। हाँ, मार्केट ने हमें टारगेट्स दिए, जैसे ही यहाँ पर हमने टारगेट बुक किया फिर मार्केट सीधे यहाँ से फिर ये अपसाइड की तरफ चली गई, फिर मेरे स्टॉप लॉसेस ले लिए। लेकिन कल था ये पूरा सेलिंग जोन में ही। और आज के सेशन में देखिए अपोलो ने क्या किया है कि कॉन्टीन्यूसली ये नीचे की तरफ गिरा। मेरा बहुत मन हो रहा था मॉर्निंग में हम इसको शॉर्ट कर दें, हालांकि प्राइस देखिए आज निफ्टी फिफ्टी कितना ऊपर गया है, लेकिन ये जो मॉर्निंग के इसके कैंडल्स फॉर्म हो गए ना, दो ढाई परसेंट की कैंडल बन गई थी, दो परसेंट के करीब, तो फिर हमें ये ट्रेड नहीं करना था क्योंकि हमारे जो क्राइटेरियाज हैं ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले अब एपीएल अपोलो ने वो फुलफिल नहीं किए और बाकी के स्टॉक्स में भी हमें नहीं मिला। तो आज के सेशन में कोई ट्रेड एग्जीक्यूशन नहीं था, आज तो चांस नहीं मिला था ट्रेड करने का हमको एक सही एक जो अच्छा क्राइटेरिया हम फाइंड कर रहे थे, देखिए लॉगिन ही है, वो नहीं मिला था। लेकिन कल ऐसा लग रहा है कि आज जिस तरह से प्राइस ने मूव दिखाया ना, आप एपीएल से अंदाज़ा लगा सकते हो कि मेटल सेक्टर के अंदर कितना बड़ा एक डाउनफॉल हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे इस वीक। अभी मेटल सेक्टर में क्या हुआ है, आप बाकी के स्टॉक्स देख लो, इस चीज़ को बाद में देखते हैं। यहाँ पर देखिए ऑर्डर बुक अपनी ओपन है, पोजीशन बुक, पोजीशन बुक भी पूरी तरह से खाली है, loading data please okay. And order book आप देखोगे तो यहाँ पर भी कोई ऑर्डर नहीं है, कोई एग्जीक्यूशन नहीं, कोई ऑर्डर में नहीं लगा। आज के सेशन में कोई ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं किया। कल हम क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि जैसे एपीएल अपोलो है, एपीएल नीचे गिरा, इसमें बहुत से ऐसे स्टॉक हैं आज के सेशन में जो नीचे की तरफ आए, अदरवाइज ज़्यादातर स्टॉक हमारे अप साइड की तरफ ही गए हैं। जैसे कि एपीएल नीचे है, हमें अंदाज़ा ये लग रहा है बाकी के स्टॉक को देख करके कि और जो स्टॉक हैं इसी की तरह एपीएल की तरह बाकी के स्टॉक भी नीचे आने चाहिए, भले ही वो स्टॉक हमारे अप साइड की तरफ गए या ज़्यादातर आप स्टॉक देखो कि वो साइडवे ट्रेंड में है। कल जैसे ही हमको शॉर्ट सेलिंग का मौका मिलेगा स्टॉक के अंदर, हम उन स्टॉक्स को शॉर्ट कर देंगे। और एक तरीका हम आपको बताते हैं, मान लीजिए पर्टिकुलर कोई एक सेक्टर है, इस सेक्टर में अपने चार स्टॉक आते हैं, एक चार स्टॉक क्या करते हैं इस चीज़ को आप ऑब्जर्व करना। कुछ स्टॉक होंगे जो अप ट्रेंड में होंगे, अप ट्रेंड में होंगे, एक हमारा क्या होगा ना डाउन में होगा, बाकी अप में होगा। ये बहुत प्यारी चीज़ है लाइव मार्केट में देखना। आज के सेशन में मार्केट में तीन ऐसे स्टॉक हैं पर्टिकुलर सेक्टर के जो अप, अप में हैं और एक बेचारा डाउन साइड की तरफ है।
कल के लिए सबसे ज़्यादा एक्सपेक्टेड वो स्टॉक होगा जो कि नीचे की तरफ है। सब तो ऊपर है, ये नीचे क्या कर रहा है, इसे भी ऊपर ही होना चाहिए। कल खुलते ही यही वाला स्टॉक सबसे पहला स्टॉक होता है जो कि ऊपर की तरफ भागता है। समझ रहे हैं ना जो चीज़ हम बोल रहे हैं, हर स्टॉक के हर ट्रेड्स के दो पहलू होते हैं, इसलिए ज़रूरत पड़ती है हमको डेली टाइम फ्रेम पर अपने रीडिंग्स की, लोअर टाइम फ्रेम पर अपने एंट्री कंफर्मेशंस की। हम ट्रेंड आइडेंटिफाई करते हैं, एक पर्टिकुलर हमारा एंट्री की फॉर्मेशन होती है, रिस्क एंड मनी मैनेजमेंट, सारी चीज़ें देखने के बाद में ट्रेड एग्जीक्यूट होते हैं। इस वजह से ही आप देखते होंगे कि ज़्यादातर स्टॉक्स में लोगों के या फिर कोई भी ट्रेड आप एग्जीक्यूट करो, सिर्फ स्टॉक ही नहीं, किसी भी सेगमेंट में आप जाओ, ऑप्शन में लोग क्या कर रहे हैं, भर भर के लॉस कर रहे हैं। हम आपको एक चैट दिखाते हैं, बेसिकली हम दिखाते नहीं हैं लेकिन हम आपको एक चैट दिखाते हैं। ये रवि हैं। आज देखिए अपने बीच क्या बात हुई, बाद में तो फिर कॉल कर, कॉल पर बहुत देर तक डिस्कशन हम लोगों ने किया, बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो गया हूँ, गलती हुई है, डेढ़ लाख ही बचे हैं, सब चला गया। अब जब ये कह रहे थे डेढ़ लाख बचा तो हम ये अंदाज़ा लगा रहे थे कितना होगा जिनका लास्ट में डेढ़ लाख बचा है। बाद में देखिए एक मैसेज उन्होंने लिखा, लोन ले लिया है एंड लॉस भी कर दिया है, बहुत ज़्यादा टेंशन, पाँच लाख का लोन लेकर के ऑप्शन trading की, समझ रहे हैं ना, पाँच लाख का लोन, लोन लेकर के ऑप्शन trading की, साढ़े तीन पौने चार लाख का लॉस कर दिया, एक लाख चालीस हज़ार इनके पास बचा हुआ है। आदमी पागल नहीं हो जाएगा इतने में? बीस बार हम समझाते हैं। आज का वीडियो का हमने जानबूझ के ये टाइटल रखा है कि दस हज़ार से trading कैसे शुरू करें। ये हमने रवि को बताया, साफ साफ हमने इनसे कहा कि मार्केट में पैसा है, मार्केट में इतना पैसा ना जो आपके पास नहीं हो सकता, आपके पास उतना हो ही नहीं सकता पैसा। आप जहां बैठ करके ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हो ना, ये इसमें इतना पैसा है, आप मार्केट से वो पैसा लेने के लिए आए हो, ना कि खुद की कैपिटल लगा लगा करके मार्केट को पैसा दोगे। क्या करना है आपको भाई, दस हजार की कैपिटल, दस हजार की कैपिटल आप लेकर के आओ, कैपेबल होगे, मार्केट आपको इतना पैसा देगी कि आप संभाल नहीं पाओगे। लेकिन पूरा मैनेजमेंट लगता है उसके पीछे की एक एजुकेशन लगती है। ये बेवकूफ़ी है जो रवि ने की या रवि जैसे और लोग करते हैं। हम साफ साफ बार बार हर बार हर वीडियो में ये बात हम बोलते हैं, पहले सीढ़ी होती है, स्टेप्स होते हैं। स्टॉक मार्केट के अंदर हम लोग काम कर रहे हैं ना, फाइनेंशियल मार्केट में हम लोग काम कर रहे हैं, जहाँ पर कुछ स्टेप्स होते हैं। उन स्टेप्स में सबसे पहला स्टेप है अपना स्टॉक्स trading का। बेवकूफ़ यहाँ पर ज़्यादातर लोग क्या करते हैं कि ऑप्शंस, चलो ऑप्शंस में चलते हैं, कुछ पैसा कमा लेंगे, बाद में हमारे दिमाग ऊपर वाला दे देगा और हम काम करने लग जाएंगे। कब समझ में आएगा, कब समझ में आएगा इनको? हम चाहें तो हम भी बड़े बड़े वीडियो बना सकते हैं, बड़ा बड़ा प्रॉफिट दिखा सकते हैं, दिखा सकते हैं वो भी, लेकिन वो सारी चीज़ें अच्छी नहीं हैं, उनका निगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है। ये निगेटिव इम्पैक्ट है जो कि मार्केट में सभी लोग दिखाते हैं। क्या सोच करके रवि ने पाँच लाख रुपए लोन लेकर के किया होगा, आप, आप अंदाज़ा लगाइए कि बड़ा आसान है, पाँच लाख ले लेते हैं, पाँच का मेरा डबल हो जाएगा, पाँच हम उनको वापस कर देंगे, पाँच बचे पैसे को हम कहीं डाल देंगे और फिर से हम trading करने लगेंगे। ये देख रहे हैं ना, ये माइंडसेट लोगों का बनाया जा रहा है। गवर्नमेंट बेवकूफ़ थोड़ी ना वो शाम के भी सेशन स्टार्ट करने वाली है ऑप्शन trading को लेकर के। उनको पता है कि यहाँ पर जितने जितने भी लोग हैं सब पागल हुए रखे हैं ऑप्शन ट्रेड करने के लिए। शाम के सेशंस क्यों हैं? दिन में वो ट्रेड कर लेगा जो घर में है, जो ऑफिस में बैठा हुआ है और जिसके पास मोबाइल है सामने और उसको अलाउड है मोबाइल चलाना, और वो चला सकता है मोबाइल और ट्रेड कर सकता है, वो ट्रेड कर देगा। बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो दिन में काम नहीं कर पाते, ऑफिस में जाने की वजह से या जॉब ड्यूटी में होने की वजह से नहीं काम कर पाते हैं। शाम को आइए आप पाँच बजे छः बजे आप घर में आ जाओगे, हम एक काम करते हैं ना, छः बजे से आपके लिए मार्केट चला देते हैं, बाकियों से तो हम पैसा ले ही रहे हैं, हम आपसे भी पैसा लेंगे, करो ऑप्शन trading, जिंदगियां बदल जाती हैं यहाँ पर। ये माइंडसेट बनाया जा रहा है लोगों के। देखिए कितने अच्छे अच्छे ऐड आते हैं YouTube पर। कुछ नहीं करना आपको, चार्ट रीड नहीं करना, आपको कैंडल्स रीड नहीं करनी है, आपको ये रीड नहीं करना, आपको कुछ नहीं करना है, आप आंख बंद करके बस हम ऑप्शन trading स्टार्ट कर दो, आप सब हो जाएगा, हम सब संभाल लेंगे। ऐसे ये हो रहा है। पब्लिक कहती है कि हम बहुत समझदार हैं, वो हमसे बीस तरह के क्वेश्चन करती है, ये कैसे हो गया, वो कैसे हो गया। जहां एक्चुअली क्वेश्चंस करने चाहिए, जहां एक्चुअली लॉजिकल क्वेश्चंस करने चाहिए, वहां पर आंखें बंद हो जाती हैं, वहां उनको सब चमक धमक सोना मतलब हर जगह दिखाई पड़ रहा है। कितना आसान है ये सब काम करना। अब ये जो हम बातें बोल रहे हैं, हम इन्हीं बातों की जगह कुछ और बातें भी बोल सकते थे जिनसे कि एक्चुअली रिजल्ट्स आते हैं, या हमको स्ट्रेटजी बता दें। ये बातें ही क्यों बोल रहे हैं? उन सारी स्ट्रेटजीज का, ट्रिक्स का, ये जो भी हम आपको रीडिंग्स करना सिखा रहे हैं डेली या लोअर टाइम फ्रेम, उनका क्या फ़ायदा? रिजल्ट ये निकल रहा है। फर्स्ट स्टेप आपका है स्टॉक्स में, मानो या ना मानो, काम करोगे ऐसे बर्बाद हो जाओगे, मार्केट से छोड़ दोगे, मार्केट छोड़ दोगे, आप कुछ नहीं कर पाओगे। फर्स्ट स्टेप स्टॉक, स्टॉक्स की करो trading. सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ दस हज़ार हम बहुत बोल रहे हैं, अब पाँच हज़ार ही इनफ है। टाइम लगेगा पाँच का दस होने में, लेकिन अगर पाँच का दस, उसके बाद में पंद्रह, फिर बीस अगर आपने कर ली ना, वो बीस ऐसे होंगी मार्केट आपसे फिर दोबारा ले नहीं पाएगी वो, क्योंकि वो पाँच का बीस करने में जो मेहनत आपने की है ना, वो मेहनत आपको सिखा देगी कि किस तरह से आपको रिस्क मैनेज करना है, कैसे मैनेज, मनी मैनेजमेंट करना है, कैसे टेक्निकल एनालिसिस, रियल में टेक्निकल एनालिसिस किस तरह से करनी है। वरना हम देखिए ये बात पिछले दो, आई थिंक दो साल से लगातार ही बोलते चले आ रहे हैं ना, आगे भी हम बोलते चले आएंगे और लोग ऐसे बेवकूफ़ बनते रहे हैं, बनते रहेंगे और बन, बन अभी भी बन रहे हैं, वो बनते रहे। हमारा काम सिंपल है, हम जितना हो सके अवेयर करने की कोशिश करेंगे, बाकी आप जानो कर सकते हो, जो चीज़ें हम बोल रहे हैं उससे से काम कर सकते हो तो सक्सेसफुल हो जाओगे, नहीं तो फिर शॉर्टकट बहुत आसान है। No uh, need to read candles, no need to indicators, no need to uh, chart patterns, no need to trend line, no need to support resistance और तरह तरह के हेड एंड शोल्डर, किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। यू हैव टू जस्ट कुछ भी, कुछ भी कर दो, trading हो जाएगा, ऑप्शन ट्रेड कर दो।
मजाक है, मजाक है। आप एक लॉट भी बैंक निफ्टी का उठा लो, हज़ार रुपये का लॉस यूं दिख जाएगा आपको निफ्टी में या बैंक निफ्टी में। एक लॉट के अंदर आपको हज़ार रुपये का लॉस यूं दिख जाता है अगर आपके अपोजिट डायरेक्शन में प्राइस चला गया तो। हम स्टॉक में काम करा देंगे, आपको हज़ार रुपये एक महीने में ख़त्म नहीं कर पाओगे जिस तरह से बोल देंगे काम करने के लिए, और उससे ज़्यादा सीखोगे। यहाँ पहले सीखो स्टॉक्स को, इसलिए मत सीखो कि यार यहाँ पर तो हमारा प्रॉफिट होता ही नहीं, जब बहुत कम प्रॉफिट होता है, कैपिटल बहुत लगती है। ये सिर्फ आपकी एक मनगढ़ंत कहानियाँ हैं जिसको कि आपने मान लिया है। स्टॉक्स को ट्रेड इसलिए करो, इस, इसे एज अ फील्ड यूज़ करो कि हमें यहाँ से सीखना है। दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन हमें कुछ दिन तक लगातार सीखना है। सीखने के बाद में जब हाँ लगेगा हम कैपेबल हैं, अब प्राइस को रीड कर सकते हैं, अब आप जाओ, अब बैंक निफ्टी, निफ्टी जो मर्जी आपको, ये सब तो छोटे छोटे हैं, आप एम सिक्स में जाओ, करेंसी मार्केट ट्रेड करो, ये ये सब छोटी छोटी मार्केट्स हैं, आप यहीं पर लॉस कर रहे हो, वहाँ क्या हाल होगा। मॉरल ऑफ द स्टोरी, शुरुआत जहाँ से करनी है और जैसे शुरुआत करनी ना वैसे शुरुआत करो। हम कुछ वो नहीं दे देंगे कि दस हज़ार रुपये में आप इधर ये कर दो, उधर वो कर दो और हज़ार रुपये में एक लॉट ले लो, एक दिन में पैसा डबल, अगले दिन आप उसी कैपिटल से और लॉट ले लो, फिर पैसा डबल, जो लोग कर रहे हैं। ये रियलिटी है। असल में दस हज़ार रुपये से ऐसे trading शुरू होगी। आप देख लो जाकर के लोगों के वीडियो, दस हज़ार रुपये सब ऑप्शन करा देंगे आपको। दस हज़ार भी नहीं चाहिए, पाँच हज़ार ही अगर अकाउंट में, मोर देन इनफ है फाइव थाउजेंड। करना क्या है, हमें प्रॉफिट थोड़ी निकालना है, हमें अपनी कैपेबिलिटी को इंक्रीज करना है। कैपेबल हो जाओगे, मार्केट पैसा दे देगी। इतनी छोटी सी बात समझ में नहीं आती। अब जैसे हमने ये सारी बातें एक साइड में रखते हैं, हमने ट्रेड किया था एपीएल को, बात शुरू करिए तो कितनी बहुत सारी बातें उसी में से हो जाती हैं। नहीं ज़रूरत है ज़्यादा पैसे की, क्यों क्यों आप खुद भी परेशान होते हो, साथ ही साथ फैमिली भी परेशान होती है। तीन लाख चार लाख रुपये में कोई मामूली बात है जाना। हम ये मान के चलते हैं कि जो भी लोग मार्केट में काम कर रहे हो ज़्यादातर लोग मिडिल क्लास हैं। मिडिल क्लास चार लाख मतलब बहुत बहुत, और चुप चुप छुप छुप के कर रहे थे। रवि छुप छुप के काम कर रहे हैं, वो छुप छुप के ऑप्शंस ट्रेड कर रहे हैं, हमें दिखा रहे हैं कि वो स्टॉक ट्रेड कर रहे हैं, हमें क्या पता, हमें दिखा रहे हैं प्रैक्टिस वो स्टॉक्स के अंदर कर रहे हैं और असल में काम कर रहे हैं ऑप्शंस के अंदर। अभी कैपेबल नहीं हुए हैं स्टॉक्स में अपने को प्रॉफिटेबल बनाने के, ऑप्शन में काम कर रहे हैं। पूछो तो बोल रहे हैं कि सर बस हमने शुरू कर दिया था, ये सोच करके कि थोड़ा दिन थोड़े दिन कर लेंगे, बाद में इसको हटा देंगे, फिर स्टॉक पर ही फिक्स हो जाएंगे। नहीं मानोगे आप मत मानो, आपको लग रहा है ना ये वीडियो आप किसी को फॉरवर्ड कर दो, यकीन मानो ऑप्शंस trading या तो आप करो या आपके जानने में जो भी लोग कर रहे होंगे ना, आप ज़्यादातर लोग लॉस में होंगे, ज़्यादातर लोग लॉस में होंगे। रीडिंग्स करो, जैसे एपीएल अपोलो को हमने ट्रेड किया, अब इसको देखो कि डेली टाइम फ्रेम पर हमने ऐसा क्या किया होगा जो यहाँ से हमने फिर इसके अंदर शॉर्ट सेलिंग की, हमने इस दिन यही शॉर्ट सेलिंग कर दी, हमने इसी दिन की शॉर्ट सेलिंग की, प्राइस आज क्यों इतना नीचे की तरफ गिरा। ये मार्केट में हमें हमारा जैसा ही टारगेट मिला ना, प्राइस ऊपर चला गया, और आज देखिए एक ही कैंडल में कल का लो टूट गया और प्राइस पूरे दिन नीचे। इसको भी तो हम ट्रेड कर सकते थे ना, हमारा क्राइटेरिया फुलफिल हुआ ही नहीं, हम क्यों ट्रेड कर देंगे इसको। लेकिन जो ट्रेंड एनालिसिस हम लोगों ने कल की थी एपीएल की, वो देखिए आज तक बरकरार है, आज भी मार्केट उसको फॉलो कर रही है। आप डेली टाइम फ्रेम पर देखो, जैसे यहाँ पर गए, ये एक्चुअली एक स्विंग बन रहा है, ये ग्रीन कैंडल। आप यहाँ पर वॉल्यूम्स देखो कि क्या हो रही है। ये मेरी मास्टर कैंडल है, ये मास्टर कैंडल है। अब यहाँ पर आप कुछ ना करो, सिर्फ आप स्विंग्स मार्क कर लो, जो कि हमने लास्ट वीडियो में आपको बताया था स्विंग्स को कैसे हम लोग मार्क करेंगे। जैसे कि ये मेरा एक बना लो, ये बना मेरा हाई, ये बन गया लो और ये बन गया हाई। अब देखिए ये मेरा स्विंग जो लगा था, यहाँ वाला स्विंग, इसको मार्केट ने हाई वॉल्यूम के साथ में अपसाइड की तरफ ब्रेक किया। यहाँ पर देखिए हाई वॉल्यूम है और ये बन गया हमारा रेजिस्टेंस पॉइंट, ये रेजिस्टेंस बन गया। अब नेक्स्ट जो स्विंग हमारा बन सकता है, जो वॉल्यूम्स के अकॉर्डिंग हम प्रेडिक्ट कर रहे हैं कि ये मेरा नेक्स्ट नेक्स्ट स्विंग बन सकता है। एक उम्मीद ये थी कि यहाँ पर भी इसको स्विंग लगाना चाहिए इस जगह पर, बट नेक्स्ट हुआ कि प्राइस सीधे मेरा अपसाइड की तरफ चला गया। अब अगर हम चाहते भी तो सेल नहीं कर सकते थे, क्योंकि सेल करने का एरिया तो मेरा यहाँ पर था ना, और प्राइस खुलते ऊपर की तरफ भाग गया, हम कैसे सेल कर देंगे, और हमें सेल ही करना, बाई नहीं करना। तो वॉल्यूम्स के अकॉर्डिंग फिर जो हमारा नेक्स्ट नेक्स्ट रेजिस्टेंस पॉइंट बन रहा है मेरा, वो तो ये बन रहा है। अब यहाँ पर हमने लिए अपने एंट्री के कंफर्मेशंस, पहली चीज़। दूसरा, हम इसको डबल कंफर्मेशन कर लेने के लिए हमने जस्ट इसके प्रीवियस रेंजेस मार्क कर ली। अब हम ये देख रहे हैं कि क्या पास्ट में मार्केट इस जगह से नीचे की तरफ गिरी है या नहीं गिरी है। एंड यहाँ पर भी हम देख रहे हैं कि हाई वॉल्यूम के साथ में, देखिए हाई वॉल्यूम है, हाई वॉल्यूम के साथ में मार्केट ने इसी जगह पर रेजिस्टेंस बनाया था, प्राइस यहाँ से नीचे की तरफ गिर गया। आज भी देखिए क्या हुआ है ना, हाई वॉल्यूम के साथ में प्राइस उसी लेवल को बिल्कुल रुक रहा है, यहीं पर रुक रहा है ना, ये बन गया रेजिस्टेंस। कुछ नहीं, एक कैंडल के अंदर कई सारी कैंडल्स फॉर्म होती हैं। अब हम लोग फाइव मिनट पर, फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर चलिए। आपको याद होगा कि जब हम एंट्री ले रहे थे तो कुछ हम वेट कर रहे थे, कंफर्मेशन का वेट कर रहे थे। उसके बाद में फिर रिट्रेसमेंट का हमने वेट किया, तब अपनी एंट्री ली। जो ग्रीन कैंडल अभी हमने मार्क की है ना, यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, इस जगह पर देखिए एक नाइन फिफ्टीन की कैंडल, नाइन फिफ्टीन की कैंडल हमारी गई अप साइड की तरफ। यहाँ पर ये लो, इसको थोड़ा सा और जूम कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए नाइन फिफ्टीन की कैंडल रेजिस्टेंस बना, प्राइस हमारा अप साइड की तरफ, वॉल्यूम्स बढ़ रही हैं। ये होता है बाइंग क्लाइमैक्स हमारा, बहुत सारे ऑर्डर्स हमारे बाइंग। अब ये नाइन फिफ्टीन की कैंडल का हाई जो है मेरा, ये वाला पॉइंट, यहाँ से अप साइड की तरफ मार्केट गई और वापस से देखिए नाइन फिफ्टीन की रेंज के अंदर आ गया प्राइस। अंदर आने के बाद में अब हम देख रहे हैं कि प्राइस हमारा इस नाइन फिफ्टीन की कैंडल के हाई से किस तरह से रिजेक्ट हो रहा है। ऐसा नहीं कि एक कैंडल या दो कैंडल में पूरे मूवमेंट्स आप देखो वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही हैं। यहाँ पर देखिए फिर से वॉल्यूम इंक्रीज हुई, आपके लेवल पर बिल्कुल जो वॉल्यूम्स है वो इंक्रीज हो रही हैं। ये एक तरह से रेजिस्टेंस पर रेजिस्टेंस के कंफर्मेशंस होते हैं। अब यहाँ इस पूरे जोन में हम देख रहे हैं कि प्राइस को अगर अप साइड की तरफ जाना है तो क्या करना होगा, हमारा या तो डे हाई ब्रेक कर दे, बट डे हाई ब्रेक करने की बजाय प्राइस 915 की रेंज के अंदर आ गया। 915 के हाई को एज ए रेजिस्टेंस से रिएक्ट कर रहा है, बार बार रिजेक्ट कर रहा है अप साइड से, है ना। अब आप देखो कि यहाँ पर क्या कंफर्मेशन आपको मिल रहे हैं ट्रेड करने के। तो हम देख रहे हैं कि यहाँ पर देखिए एक मदर कैंडल जैसा कुछ फॉर्म हुआ यहाँ पर, और प्राइस नीचे की तरफ यहाँ आ गया।
ब्रेक किया, यहाँ पर देखिए क्लोजिंग हुई, प्राइस अगेन अप साइड की तरफ। एक जो कॉमन चीज़ हो रही है कि प्राइस अपने हाई को यहाँ से लेकर के ये अपने हाई को बार बार प्रोटेक्ट कर रही है, बार बार प्रोटेक्ट होना है। अब हमने क्या देखा था, हमारी जो कंफर्मेशन कैंडल बनी वो बनी ये वाली कैंडल, यहाँ पर इस जगह पर हमने अपनी एंट्री ली थी और जो स्टॉप लॉस हमने रख दिए थे जस्ट अपने इस स्विंग पर अपने स्टॉप लॉसेस रख दिए थे यहाँ पर। ये हम देख रहे हैं कि प्राइस अपने जो स्विंग को प्रोटेक्ट कर रहा है बार बार, लो हाई लो हाई, एंड ये देखिए ब्रेक हो गया ना, लोज कॉन्टिन्यूसली ब्रेक हो रहे हैं। ये देखिए ये वाला लो ब्रेक हुआ, ये वाला लो ब्रेक हुआ, प्राइस अपसाइड की तरफ, हाई प्रोटेक्टेड हाई प्रोटेक्टेड। अब अगर ये वाला हाई गया तो प्राइस ऊपर की तरफ चला जाएगा। तो इसलिए हमने क्या किया कि यही हाई हमारा सबसे सही है स्टॉप लॉस लगाने के लिए। बाद में देखिए ये ग्रीन कैंडल बनी और जो हम आपसे बोले ना रेड कैंडल ही बनेगी, ये रेड कैंडल ही बनी। और जैसे ही ये स्विंग गया प्राइस आपका एक, एक स्पाइक में नीचे आ गया, बहुत सारी कैंडल्स के अंदर रेड फॉर्म हुई है। ये इतना ही आसान है रीड वगैरह करना, लेकिन कम से कम विज़न तो क्लियर हो करना क्या है। आप कभी ऑप्शन करोगे, कभी स्टॉक करोगे, कभी कुछ जो मन में आया वो आपने किया, तो उसके रिजल्ट्स फिर ऐसे ही निकलते हैं। टेन थाउजेंड की कैपिटल से अपनी trading स्टार्ट करो। पर डे के ट्रेड्स जितने भी लेना चाहो, जो हम क्लास में बताते हैं वो हमारे पर्टिकुलर ट्रेड्स हैं, हम उससे ज़्यादा ट्रेड करने की सलाह नहीं देते। ये स्ट्रिक्टली इसको फॉलो किया जाता है। अब स्ट्रिक्टली भी बोलना सही नहीं होगा क्योंकि वो जो चीज़ है वो हंसते हंसते सभी लोग फॉलो करते हैं। एक्चुअली वो सब आप आपके लिए, आपकी जो trading में आपके कॉन्फिडेंस को इंक्रीज़ करने के लिए ही तो वो सारे रूल्स बनाए, वो आप हंसते हंसते फॉलो करोगे, उससे फ़ायदा हो रहा है ना। तो स्ट्रिक्टली आप उन रूल्स को फॉलो कर रहे हो ये कहना गलत होगा। तो सभी लोग उन रूल्स को फॉलो कर रहे हैं। पर डे का, पर डे आप कितने ट्रेड्स लोगे फिक्स है, पर ट्रेड आपका रिस्क कितना होगा फिक्स है, सारी चीज़ें फिक्स है। तो इसलिए कैपिटल टेन थाउजेंड की नहीं ला पा रहे ना, फाइव थाउजेंड है वो भी बहुत है। हम मान के चलते कि चलिए आपके अकाउंट में टेन थाउजेंड है, स्टॉक्स पर जाओ, रीडिंग स्टार्ट करो, कहीं से भी कोई वीडियो उठा करके देख लो हमारा, वहाँ पर कहीं ना कहीं कोई ना कोई सिस्टम हम बताते हैं ट्रेड करने का, बस एक कोई सिस्टम पकड़ लो, उसके अकॉर्डिंग आप बस प्रैक्टिस स्टार्ट कर दो, प्रैक्टिस स्टार्ट करो। शुरुआत में ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट रिस्क लेना है, पॉइंट फाइव परसेंट के जब आप रिस्क लोगे ना तो ये सोच करके पॉइंट ऑफ व्यू देखिए, यहाँ पर जो आपका थॉट प्रोसेस चलेगा वो क्या होना चाहिए। आप ये मत सोचना कि इससे प्रॉफिट कम आएगा, नहीं, ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट का जो रिस्क है, सबसे पहला कि ये आपका रियल ट्रेड है, सबसे सबसे पहला बेनिफिट जो इसका होगा। सेकंड बेनिफिट होगा कि आप प्रॉपर एजुकेटेड वे में आगे की तरफ बढ़ोगे, एक प्रोफेशनल वे में आगे की तरफ बढ़ोगे। चार्ट्स को एक्चुअली तब आप रीड करना स्टार्ट, एंट्रीज के कंफर्मेशन, स्टॉप लॉस के कंफर्मेशन की अहमियत तब आपको पता चलेगी जब पूरी तरह से फोकस आपका सिर्फ चार्ट रीडिंग और trading पर होगा, ना कि प्रॉफिट बनाने पर। इस तरह से जब आप काम करोगे तो ये मन में नहीं होना चाहिए कि हमें बड़ा प्रॉफिट लेना है तभी मज़ा आएगा, नहीं, कम प्रॉफिट लो, लेकिन आप ये मान के चलो, आप लिख लो मेरी बात, आप सीखोगे बहुत। तो स्टॉक्स को एज अ फील्ड आप शेयर सीखो कि बस हमें यहाँ से trading सीखनी है। जितना ज़्यादा समय तक हो सके उतना ज़्यादा समय तक यहाँ पर price action की प्रैक्टिस करो। आप एशियन पेंट को ट्रेड कर लोगे, आप बैंक निफ्टी को ट्रेड कर लोगे, आप निफ्टी को ट्रेड कर लोगे, आप फिन निफ्टी ट्रेड कर दोगे, आप रिलायंस को ट्रेड कर दोगे, आप बैंक निफ्टी ट्रेड कर दोगे, आप फिन निफ्टी ट्रेड कर दोगे, आप बैंक एक्स ट्रेड कर दोगे, आप कुछ भी ट्रेड करो, आप स्टॉक ट्रेड कर लोगे, आप कुछ भी ट्रेड कर लोगे। और कुछ भी ट्रेड करने के लिए जाओगे तो फिर कुछ भी ट्रेड नहीं कर पाओगे, आप स्टॉक भी ट्रेड नहीं कर पाओगे, कुछ नहीं ट्रेड कर पाओगे, बर्बाद हो जाओगे, थोड़े दिन रोओगे, सारा लॉस कहाँ से रिकवर हो, लॉस रिकवर करने के चक्कर में आप देखोगे कि मार्केट फिर आपसे बहुत दूर जा चुकी है। यही होगा, यही होता है, यही होता रहेगा। बहुत लोगों को हमने देखा, बात करते हैं हम call पर, अक्सर हम लोगों से call पर ही डिस्कशन करते हैं, call पर ही बात करते हैं अक्सर, जितने भी लोग हैं सभी लोगों से हम call पर बात करते हैं। call पर बात करने की ये है कि जब हम पूछते हैं कितना क्या एक्सपीरियंस है, कब से काम कर रहे हैं, कितना एक्सपीरियंस है, कब से काम कर रहे हैं, क्या ट्रेड कर रहे हैं, कैसे ट्रेड कर रहे हैं, वो चीज़ हमें पसंद है, हमें अगले का एक्सपीरियंस पता चलता है। भाई उनका भी तो अपना एक एक्सपीरियंस होता है ना, वो एक्सपीरियंस हमें पता चलता है। तो जितनी भी लोगों से हम बात करते हैं, जो एक्सपीरियंस उनसे बात करके हमें मिला है ना, अब मेरा वीडियो कौन देख रहा है, जो मार्केट से दूर है वो वो क्यों ही देखेगा वीडियो, वो तो नहीं देख पाएगा, वो तो चला ही गया। लेकिन ये आपके लिए अगर देख रहे हो तो संभल जाओ, अभी अभी संभल जाओ, वरना ऐसा ना हो कि बहुत देर हो जाए। आज का वीडियो हम लोग यहीं पर ख़त्म करते हैं और आज तो कोई ट्रेड लिया नहीं, कल चांस लग रहे हैं कि कल अच्छा ट्रेड मिलेगा। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप लोग चाहो तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, बहुत सारी चीज़ें जो कि हम वहाँ पर शेयर करते हैं। So thanks and we will meet again.